हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप सभी? तुलसी के पास दिया जलाने से दूर होती है बुरी शक्तियाँ, मिलते हैं कई लाभ। हिंदू धर्म में तुलसी के पौधे को बहुत पवित्र माना जाता है। तुलसी का पौधा लगभग हर घर में होता है। घर में तुलसी का पौधा लगाने से हमेशा बरकत होती है। विष्णु भगवान को तुलसी बेहद प्रिय है। तुलसी के पौधे में विष्णु भगवान के साथ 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 माँ लक्ष्मी का भी वास होता है। तुलसी की जड़ों में भगवान शालिग्राम का वास माना जाता है। ज्योतिष शास्त्र में तुलसी के पौधे के पास शाम के समय दीपक जलाना बहुत शुभ माना जाता है। मान्यताओं के अनुसार तुलसी के पास दिया जलाने से बुरी शक्तियाँ दूर होती हैं। शाम के समय नियमित रूप से तुलसी के पौधे के नीचे घी का दीपक जलाना चाहिए। इस दीपक में थोड़ी सी हल्दी डालना एक अचूक उपाय है। माना जाता है कि इस उपाय से आर्थिक तंगी से छुटकारा मिलता है। शास्त्रों में आटे के दीपक को बेहद शुभ और पवित्र माना गया है। तुलसी के पास आटे का दीपक जलाने से माँ लक्ष्मी के साथ माँ अन्नपूर्णा का भी आशीर्वाद मिलता है। अगले दिन इस दीपक को गाय को खिला दें। इस उपाय से शुभ फल मिलते हैं और गौ माता का भी आशीर्वाद मिलता है। तुलसी पर घी का दीपक जलाने से पहले उसमें थोड़ा सा अक्षत डालें और इसके बाद दिया जलाएँ। इस उपाय से दरिद्रता की दूर भागती है और माँ लक्ष्मी का आगमन होता है। नियमित रूप से तुलसी को जल देने और उसके पास दिया जलाने से जीवन में चल रही परेशानियों से छुटकारा मिलता है। इसके प्रभाव से घर में नकारात्मक ऊर्जा बाहर जाती है और घर में सकारात्मक ऊर्जा आती है। तुलसी के पास दिया जलाने से घर में चल रहे गृह कलेश खत्म होते हैं और घर में सुख, शांति और खुशहाली आती है। रविवार के दिन तुलसी के पास दीपक नहीं जलाना चाहिए। तो फ्रेंड, ये जानकारी आपको कैसी लगी? अच्छी लगी हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कर दें। चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।